नमस्कार रिना स्पूर्ट कॉर्णर में आपका स्वागत है आज धोकला बनाएंगे लेकिन ये बेशन का नहीं बनाएंगे इसे सिर्फ चावल से बनाएंगे और कौन सा धोकला अच्छा बनता है इसे भी बताएंगे वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करना ना भूले इसके लिए मैंने एक कप चावल को भिंगो करके रखा है पांसे छे घंडे के लिए भिंगो करके रखें या फिर इसे ओबर नाइट के लिए रखें तीन चार वर अच्छी द्रस से धो करके पानी से इसे मिक्सी जान में डाल दें पिशने वक्त इसमें एक इंच अध्रक का टुकड़ा कुछ फ्रेश करी पत्ते थोड़े से धनिया पत्ता स्वादनुसार हरी मिर्च साथ आठ साबुत काली मिर्च बिना पानी डाले इसे पीशें ऐसे हम धोयवे चावल को जब इसमें पीशते हैं तो पानी डालने की जरूत नहीं पड़ती है एदि आपको रिक्वार्मेंट हो तो थोड़ा सा डालने स्मूथ पेस्ट बनके तियार हो गया है इसे किसी बाउल में ट्रांसफर कर दे अच्छी तरह से एक और फेट ले आप इसे चार से पांच घंटे के लिए धक करके रख सकते हैं जिससे थोड़ा फर्मेंट हो जाएगा आप इसे चीले भी बना सकते हैं मैंने इसे देर के लिए धक करके रखा है जिस कंटेनर में स्टीम करना हो उसको ग्रेज कर ले और कढ़ाय में पानी डाल करके एक स्टैंड रख दे जाली वाला और कढ़ाय काली ना हो इसके लिए निम्बु ढाल दे दो घंटे के बाद थोड़ा से यह फर्मेंट हुआ है पानी उपर हो जाता है इसलिए से मिक्स कर लें अची तरह से अब इसमें स्वादानुसार नमक फिर अच्छी तरह से इसे मिला ले तीन-चार मिनट के लिए इसे फिर से फेटे फेटने से यह फ्लाफी हो जाता है हेल्दी वर्जन करने के लिए आप इसमें कोई भी फैबिट और उसे एक और फेट लें इसे ज्यादा ने फेटना है अब इस बैटर को कंटेनर में डाल दें जो ग्रीज किया हुआ है इसके बाद एक वार अच्छी तरह से टैप कर लें फिर स्टीम करने के लिए कड़ाई में डालें ठक करके इसे लो फ्लेम पर स्टीम करें बचे हु कॉनि स्टीक पैन को हलका सा गर्म करें और उसमें तेल लगा करके ग्रेज करें अब चाबल का बैटर कम डाले तवा पर इदी ज्यादा तवा गर्म हो जाता है तो उसमें चाबल का बैटर डालते हैं तो काफी जालीदार जिक्कस बनता है यह फिर घृ देर हम इसे चीटे स और तेल से इसे सेक लेंगे अब कडाई की तरफ चलते हैं इस पे स्टीक डाल करके देखते हैं यह इदी नॉन स्टीकी होता है तो तो परफेक्टली स्टीम हो गया है तबावला भी सिख गया है अब इसे ठंडा करेंगे और तड़का देंगे नए पैन को एक वार गरम करें इसके स्टीकर को गरम होने पर निकाल सकते हैं इस टिप को फॉलो करें इस पैन में तेल डाले राई और मीज डाल दें थोड़े से कड़ी पत्ते इसे थोड़ा सब भून ले आप यहां पर तेल भी इस्तमाल कर सकते हैं और आपके पास कच्चा नारियल हो तो इस वक्त इस चीनी घोल करके इसमें डाल दें और उस बक्त नीबू का रस भी डाल सकते हैं चाकू की मदद से साइट को अलग करें जिसे असानी से इसको निकाला जा सकता है अब इसे पलट ले पहले प्लेट को इस पर ढखें उसके बाद इसको फ्लैप कर ले और इसे हलके हाथों से टै त्यार हो जाता है राइस धोकला बनके तियार हो गया है इसके ऊपर तड़का डाल दे आप इसे चटनी या फिर सांबर के साथ सर्व करें आप इसे दही की कड़ी के भी साथ खा सकते हैं बहुत ही अच्छा बलगता है और इसे कट कर ले थने पत्ते से गानिश करें और भी धोकला को टेस्टी बनाने के लिए इसमें चना दाल या फिर उड़त दाल को भींगो करके पीसे तब धोकला बनाए तब बहुत ही अच्छा लगता है जितना अच्छा बेसन का धोकला लगता है उतना अच्छा सिर्फ चावल का धोकला नहीं लगता है मेरे चैनल पर आपक तो मंचूरियन का टेस्ट आ जाता है तो आपको वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो इसे लाइक करना ना भूले और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स रेसिपी की साथ तब तक के लिए टेक केर और थैंक्स फर वचिंग